बिहार के बाद अब ओडिशा सरकार पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण रिपोर्ट प्रकाशित करने की योजना बना रही है। इस साल मई और जुलाई के बीच पिछड़े वर्ग पर सर्वेक्षण करने वाले ओडिशा राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग ओएससीबीसी ने राज्य सरकार को इस पर अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। बताया जा रहा है कि ओडिशा की चार दशमलव सात करोड़ की आबादी में बयालीस फीसदी पिछड़े वर्गों से ही संबंधित है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि इस कैंसर अस्पताल के परिसर में आहार केंद्र खोला जाएगा। राज्य सरकार ने मेडिकल साइक्लोट्रॉन सुविधा के लिए पैंसठ एकड़ जमीन प्रदान की है और 150 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता भी दी है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि यह एशिया का सबसे उन्नत साइक्लोट्रॉन अनुसंधान केंद्र होगा। ओडिशा स्वास्थ्य सेवा को बेहतर बनाने के लिए अपना निरंतर प्रयास जारी रखे हुए है। शुरू हो चुका है घूमने फिरने का सीजन। फेस्टिवल के दौरान मिलने वाली छुट्टियों के चलते पर्यटन एकदम से बढ़ जाता है और नवंबर दिसंबर में एकदम पीक पर होता है। अगर आप भी नवंबर महीने में किसी अच्छी जगह घूमने की सोच रहे हैं तो ओडिशा का बना सकते हैं प्लान। ओडिशा आए केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा है कि ओडिशा में केंद्रीय योजनाओं में हुए भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बंगाल में भी आवास और अन्य केंद्रीय योजनाओं में भ्रष्टाचार हुआ था। केंद्र सरकार ने उन्हें नोटिस किया था। भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करने पर पश्चिम बंगाल को मनरेगा का अनुदान तब तक रोक दिया गया था। अब ओडिशा सरकार को नोटिस जारी किया गया है। ओडिशा में साल 2024 के लोकसभा चुनाव में जीत का परचम लहराने के लिए भाजपा पूरी तरह से तैयार है। इसी सिलसिले में मंगलवार को एक संवाददाता सम्मेलन को आयोजित किया गया, जिसे अनुराग ठाकुर ने संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने मोदी सरकार की कई उपलब्धियां गिनाई। उन्होंने कहा कि केंद्र में मोदी सरकार ने अपने कार्यकाल में कई विकास कार्य किए हैं। आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह को प्रवर्तन निदेशालय ने करीब 11 घंटे की पूछताछ के बाद बुधवार को गिरफ्तार कर लिया है। आप सांसद की दिल्ली आबकारी नीति घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तारी की गई है। ईडी की संजय सिंह के घर पर छापेमारी को लेकर केजरीवाल ने कहा कि मोदी जी चाहे जितने छापे करा लें, ईडी को कुछ भी नहीं मिलेगा। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने जयपुर में सुझाव आपका संकल्प हमारा अभियान के कार्यक्रम को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने लंबे समय तक राज किया, लेकिन इनका राज ऐसा था कि वादे करो फिर भूल जाओ और जनता से नए और लुभावने वादे करके अगले चुनाव में फिर खड़े हो जाओ। राजस्थान की पूर्व सीएम वसुंधरा राजे ने बुधवार को जयपुर में एक जनसभा की।
वसुंधरा ने कहा कि हम सभी को नया राजस्थान बनाने के लिए संकल्प लेना होगा। राजस्थान पर वही राज कर सकता है जो जनता के लिए सोचता है। वहीं जेपी नड्डा ने एक जनसभा के दौरान कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा है। पीएम नरेंद्र मोदी राजस्थान और मध्य प्रदेश में कई विकास परियोजनाओं की सौगात देने जा रहे हैं। पीएम मध्य प्रदेश को 12,600 करोड़ जबकि राजस्थान को 5,000 करोड़ रुपए की सौगात देंगे। मोदी सड़क, रेल, गैस पाइपलाइन, हाउसिंग, स्वच्छ पीने का पानी से संबंधित योजनाओं का उद्घाटन करेंगे। एमपी इलेक्शन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह एमपी के आगामी चुनाव के लिए बार बार जनता के बीच जा रहे हैं और जनता की नब्ज को टटोल रहे हैं। इस कड़ी में मुख्यमंत्री ने भैरुंदा जनपद के ग्राम सातदेव स्थित पातालेश्वर महादेव मंदिर में भूमि पूजन के कार्यक्रम में शामिल हुए। इस बीच उन्होंने अपने जनता से सवाल किया कि मैं चुनाव लड़ूं या न लड़ूं, तो जवाब में मामा मामा के नारे लगाए गए। कांग्रेस के कार्यवाहक प्रधान रमन भल्ला ने कहा कि जम्मू कश्मीर के मामले में केंद्र सरकार का रवैया पक्षपातपूर्ण है। यहां पंचायत और निकाय चुनाव कराने के लिए दो अलग अलग संस्थाएं हैं जो संवैधानिक नियमों के खिलाफ है। पंचायत और निकाय चुनाव भी टाले जा रहे हैं। इसलिए जरूरी है कि यहां लोकतंत्र की बहाली के लिए सभी मिलकर आगे बढ़े। अनिल एंटनी ने केरल की सहकारी बैंकों में घोटालों को लेकर पिनरई विजयन की सरकार की आलोचना की। इस दौरान उन्होंने कहा कि पूरे केरल में कासरगोड से त्रिवेंद्रम तक ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां लोगों की बचत खतरे में है। कई लोग पहले ही अपनी जमा पूंजी गंवा चुके हैं। उन्होंने कहा कि सीपीआईएम सरकार में केवल भ्रष्टाचार बढ़ा है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में आवारा पशुओं को लेकर शहरी नगर निकाय की एक रिपोर्ट सामने आई है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि बेंगलुरु में कुल दो लाख उनासी हजार तीन सौ पैंतीस आवारा कुत्ते हैं। यह आंकड़ा तीन लाख दस हजार होने का अनुमान लगाया गया था। बुधवार को जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि आवारा कुत्तों की नसबंदी प्रतिशत में भी कमी दर्ज की गई है। अरुणाचल प्रदेश को खामती चावल तवांग से याक चुरपी और तांगसा वस्त्र के लिए जीआई टैग मिला है। बता दें, खामती चावल नामसाई जिले में उत्पादित चिपचिपा चावल की एक किस्म है। यह अपने स्वाद के लिए जाना जाता है। चुरपी एक पनीर उत्पाद है जो भारत, नेपाल और भूटान के हिमालयी क्षेत्र में व्यापक रूप से खाया जाता है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आज कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में कई अहम फैसलों को मंजूरी दी गई। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की स्थापना को मंजूरी दी है। इसके अलावा केंद्रीय कैबिनेट ने तेलंगाना में सम्मक्का और सारक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी है। पीएम मोदी ने 1 अक्टूबर को तेलंगाना दौरे पर विश्वविद्यालय की स्थापना को लेकर ऐलान किया था। राजग से अन्नाद्रमुक के बाहर होने के बाद पार्टी महासचिव पलानीस्वामी का बड़ा बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने राजग से अलग होने के पीछे की असल वजह साझा की। अन्नाद्रमुक महासचिव ने बताया कि राज्य में हो रही घटनाओं को लेकर पार्टी कार्यकर्ताओं की भावनाओं का सम्मान करते हुए अन्नाद्रमुक ने भाजपा नीति गठबंधन से बाहर निकलने का फैसला किया। सिक्किम में बादल फटने से तबाही मच गई है। तीस्ता नदी में अचानक आई बाढ़ में सेना के तेईस जवान भी लापता हो गए हैं। वहीं दो नागरिकों की मौत हो गई है। इस बीच पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने तेईस सैनिकों के लापता होने की खबर पर चिंता जताते हुए बंगाल सरकार की तरफ से मदद करने का वादा किया है। वायुसेना को बुधवार चार अक्टूबर को एलसीए तेजस ट्विन सीटर ट्रेनर विमान मिल गया। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हाल के सीएमडी सीबी अनंतकृष्णन ने भारतीय वायुसेना प्रमुख air chief marshal VR Chaudhari को बंगलुरु में हुए एक कार्यक्रम में ट्रेनर विमान को सौंपा। वायुसेना प्रमुख ने कहा, आज एक महत्वपूर्ण दिन है और पहला दो सीटों वाला एलसीए विमान को स्वीकार करना मेरे लिए गर्व की बात है। कर्नाटक बीजेपी की राज्य इकाई ने पार्टी के वरिष्ठ नेताओं की एक समिति का गठन किया है। यह समिति गुरुवार 5 अक्टूबर को शिवमोगा जिले के हिंसा प्रभावित इलाके का दौरा करके तथ्य को जानने का प्रयास करेगी। दरअसल शिवमोगा में ईद मिलाद जुलूस के दौरान दो गुटों में तनाव हो गया था, जिसमें पत्थरबाजी में कई लोग घायल हो गए थे। सिक्किम के ल्होनक झील के ऊपर अचानक बादल फटने से तीस्ता नदी में भीषण बाढ़ आ गई है। इस बाढ़ में सेना के तेईस जवान लापता हो गए हैं, जबकि अब तक पांच लोगों के शव बरामद किए गए हैं। इस बीच पीएम मोदी ने सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग से बातचीत कर हालात के बारे में जानकारी ली। ऐसा कोई फल नहीं जो आपके स्वास्थ्य को अनगिनत फायदे न पहुंचाए। हालांकि कुछ स्वास्थ्य स्थितियां ऐसी भी होती हैं जिसमें फल आपकी बॉडी को फायदे से ज्यादा नुकसान करने लगते हैं। इन्हीं में से एक है केला। अगर आप केला अक्सर खाना पसंद करते हैं तो इससे होने वाले नुकसान के बारे में भी जान लें। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का आगाज 5 अक्टूबर से होने जा रहा है। टूर्नामेंट के पहले मैच में डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड की भिड़ंत न्यूजीलैंड के साथ होनी है।
हालांकि ओपनिंग गेम से पहले ही इंग्लिश टीम के लिए बुरी खबर सामने आई है। टीम के स्टार ऑलराउंडर बेन स्टोक्स का न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलना काफी मुश्किल है। कप्तान जोस बटलर ने इस बात की जानकारी दी है। टीम इंडिया के विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत आज अपना 26वां जन्मदिन मना रहे हैं। एनसीए में पृथ्वी शॉ और अक्षर पटेल समेत कई खिलाड़ियों ने मिलकर पंत का जन्मदिन धमाकेदार अंदाज में सेलिब्रेट किया। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे एक वीडियो में पृथ्वी शॉ और अक्षर पटेल पंत के चेहरे और बालों पर केक लगाते हुए नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान टीम के कप्तान बाबर आजम का अहमदाबाद में शाही स्वागत हुआ। दरअसल बाबर कैप्टन्स डे इवेंट में हिस्सा लेने के लिए अहमदाबाद पहुंचे हैं। एयरपोर्ट पर उतरने के बाद बाबर के साथ फोटो खिंचवाने के लिए फैंस के बीच होड़ मच गई। इसके बाद होटल में पाकिस्तान के कप्तान का जोरदार अंदाज में स्वागत किया गया। टीम इंडिया के कैप्टन रोहित बाबर से गले मिलते हुए भी नजर आए। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में 8 अक्टूबर की शाम मोहम्मद सिराज और जोश हेजलवुड के बीच जोरदार जंग होगी। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जाने वाले इस मुकाबले में जीत किसके हाथ लगेगी यह तो देखने दिलचस्प होगा ही, लेकिन इसके साथ ही चेन्नई में दुनिया के नंबर वन वनडे गेंदबाज की कुर्सी भी दांव पर होगी। सिराज को तीसरे वनडे में खराब गेंदबाजी का नुकसान उठाना पड़ा है। एशियन गेम्स 2023 में भी नीरज चोपड़ा का जलवा रहा है। नीरज ने चीन की धरती पर खेले जा रहे टूर्नामेंट में भारत की झोली में एक और गोल्ड मेडल डाल दिया है। नीरज ने अपने चौथे प्रयास में जैवलिन को 88.88 मीटर दूर फेंकते हुए स्वर्ण पदक पर कब्जा जमाया। नीरज के अलावा किशोर जेना ने भी बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सिल्वर मेडल को अपने नाम किया। अक्षय कुमार की लास्ट रिलीज फिल्म ओ एम जी दो ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कारोबार किया था। इस फिल्म के बाद अब वह उन्नीस सौ नवासी में फंसे लगभग पैंसठ मजदूरों की जान बचाने की कहानी को लोगों के सामने उजागर करेंगे। उनकी इस फिल्म के साथ भूमि पेडनेकर की फिल्म टकराएगी। साउथ सिनेमा के सुपरस्टार जूनियर एनटीआर की फिल्मों का हर किसी को बेसब्री से इंतजार रहता है। आने वाले समय में एनटीआर बॉलीवुड कलाकार सैफ अली खान और जाह्नवी कपूर के साथ फिल्म देवरा में नजर आएंगे। इस बीच देवरा को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है। फिल्म के डायरेक्टर कोरातला सिवा ने देवरा की रिलीज और पार्ट्स को लेकर अहम जानकारी दी है।
आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 की शुरुआत 5 अक्टूबर से होने जा रही है। ऐसे में टीम इंडिया का धाकड़ बल्लेबाज विराट कोहली ने वर्ल्ड कप के मैचों की टिकट को लेकर सोशल मीडिया पर एक मजेदार पोस्ट शेयर किया है। इस पोस्ट पर विराट की पत्नी और बी टाउन एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा ने रिएक्ट किया है और बड़ी बात लिखी है। आमिर खान की फिल्म दंगल से फिल्मी दुनिया में कदम रखने वाली सान्या मल्होत्रा ने हाल ही में शाहरुख खान की फिल्म जवान में नजर आईं। अब हाल ही में दंगल गर्ल सान्या मल्होत्रा ने ये खुलासा किया कि वह एक लंबे समय तक इम्पोस्टर सिंड्रोम नामक बीमारी से ग्रस्त रहीं, जिसके बाद उन्होंने इलाज लिया।